पूर्बार इस्टुडेंस आज हम पढ़ने वाले बैक्स में लेसर नमबर 8 कराम है नमबर 21-50 21-50 में आज हम पढ़ने वाले है राइट गर नमबर बजला आपको जो यहां परिके दिया है उसमें मस्टिक ट्रॉ करते हीै जैंसको कांट करना है पूर्स में लियो में स्कॉल दी लिया है तो द ह exploded नमबर 8 को कांट कर दा है तो सबसे बहुत करें के 10 से कि मैंस्टिकक्स ली गई है वहले काूंट करें यहां पे एक बंदर में कितनी में स्टिक सकते हो 10 तो एक बंदर हुआ 10 का और दूसरे बंदर हुआ 10 का 10 असे 20 यहां पर में स्टिक्स कितनी है 20 तो यहां पर 10 के प्लेश कर आएगा 2 और यहां के बंदर के इतनी में स्टिक्स कि लिए है तो यहां के बंदर के इतनी में स्टिक्स है तो तो टोटल अगर इतना हुआ 25 25 इसकतर पर यहां के लिखे 25 पर पिरसे 10 लेगी हो चुई अब रहा है आपको यहां पर 10 की में 10 स्टिक्स का एक पर दो दिया है और सिबार कुष्रा पर दो दिया हुआ उब ही 10 स्टिक्स का है तो 10 प्लस 10 वार 20 20 पतलब 2 टेस होता नहीं 20 तो अब 10 की प्रेश की इतना है नुमबर 2 और यहां पर बंस कि नहीं 30 स्टिक्स के उसको कांध कार नीन शक्ति आए फार पर रेकर और यहां पर 5 टतुक्त क으ले है ?? तो 10 और बंद को मिलागी कि नहीं पर बनता है गों नमर के आपके नहीं देखेगी तो बड़िया 25 उसी ज़़र में सेकेंड वार एग्रमबर सौफ करेंगे यहां पर बंड़ दीए 10 स्टिप के तो 3 बंडल टेंज के मतलब 3 तो यहां पर 10 सी प्रिस में हम 3 नमबर फिर से आपको समझा रहें तहां के लिए आपकर 10 स्टिप के बंडल कितने लिए हैं 1 2 & 3 तो कितने हुए स्टिप 10 20 30 30 स्टिक हुए 30 स्टिप मतलब 3 तो 10 की केश पर ऐगा 3 और आपको फी काम तर मैं 1 वन्स की प्रेस के कितने स्टिक लिए है 1 2 3 तो यहां के आपको लिखना है 3 तो कितना नमर हुए 10 तो और वन्स को मिला के 3 3 33 तो यहां पे हम सर्कल में लिखेए 33 समझे है सबको फिल नेक्स एग्जम्पर देखेए 3 वाज थड़ एग्जम्पर के आपको दिया लिए है 2 बंडल जिए हैं 50 20 पतलब 2 10 आपको 10 ती प्रेस पे लिए ना है 2 नमर्ज अब कितना प्रंपर के लिए है तो तो यहां आएगा 2 नमर्ज अब कितना प्रंपर के लिए हैं 22 22 22 तो यहां पे 22 अब एक लाइए 4 एक्जम्पर मीं आपको 4 बंडल जें मनुखे 1,2,3 एड 4 बंडल कितनी स्सिक यह जै पसपो 20,30,40 40 physics मतलब 4 तो यहां पे लिखेंगे, बॉक्स में पूर रूंब वंस की पैसे कितना नमबर दिया रहा हो इसी वान है टू तो यहां पे काउंट करके हम लिखेगे वन की पैसे टू तो नमबर कुंसा धना रचू टैंस और क्वंस को मिलाएं तो फोर टैंस टू वर मतलब 42 तो हम इना के सर्थर में लिखेगे 42 देहां पूचों में आपसिया रहा है कि आपको सी को काउंट कर गी है उसको एड और बंस में डिवाइड करणा और डिवाइड करके निया करना जू नमबर बनेगे वसको उसको अट को सर्थर में लिखेगे अग्जा आपको टैक्सित में कुछ एग्जामपल दिये गा है कि अज्ञा आपको पताल स्वाइड करें था इस अग्जामपल दिये गा है आपको इसको स्वाइड कर दे गाए है एंग्जा नमबर दिये गारा आपको इसको स्वाद कर दे गारा है है